दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि अभी विदू जामवाल काफी लाइमलाइट में बने हुए हैं दोस्तो आपको बताते चलें कि जब से नेपोटिसम की बात चल रही है तब से विदू जामवाल को सबसे जादा लोग सपोर्ट कर रहे हैं लोगों का कहना है कि विदू जामवाल काफी जाधा टैलेंटीड है, खुद एक्षन करते हैं और खुद इस्टंड भी करते हैं और उनका बॉलिवूड से फैम्ली बेकग्राउंड भी नहीं है तो ऐसे में विदू जामवाल रियल टैलेंटीड है तो इसलिए दोस्तों सभी लोग विदू जामवाल को काफी जादा सपोर्ट कर रहे हैं दोस्तो हाली में विदुद जावाल ने एक बहुत बड़ा रिकोर्ड भी बनाया है जिसमें कि उनका टॉप टैन में नाम भी दर्ज हो चुका था दोस्तो हम आपको बता दें कि विदुद जामवाल की एक नई फिल्म आ रही है खुदा हाफिज इस फिल्म में विदुद जामवाल अपने धमा के दार एक्शन से दर्जको का मनोरंजन करते हुए दिखाई देंगे और दोस्तो इस मूवी के ट्रेलर को काफी जादा लोगों ने पसंद किया है कई बॉलिवुड के दिगज कलकारों ने इस मूवी में अपना रियक्शन भी दिया है जिसमें से अक्षे कुमार भी शामिल है जी हाँ दोस्तो बॉलिवुड के खिलारी कुमार याने के अक्षे कुमार ने अपने इस्ट्राग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट डालते हुए कहा कि मैं हमेशा ही एक रियल स्टोरी को लेकर काफी जादा एक्साइटेड रहता हूँ मुझे रियल स्टोरी काफी जादा पसंद आती है और यह जो फिल्म है इसमें कोमन इंसान किस तरह एक एक एक्स्ट्रा ओर्डनरी जर्नी जीता है और अपने प्यार को बचाने के लिए बहुत ही जादा मसकत करता है और उसके लिए पूरी दुनिया से भिड़ जाता है और इसलिए मुझे ये फिल्म का ट्रेलर जादा पसंद आया जी हाँ दोस्तो अक्षे कुमार अभी एक ऐसे सुपरस्टार हैं जो विदुद जामवाल को सपोर्ट करने के लिए आगे आए हैं और विदुद जामवाल को भी सपोर्ट कर रहे हैं दोस्तो ऐसे में तो सभी लोग एकसाइटिड है सभी लोग विदुद जामवाल के ट्रेलर को बहुत ही जादा पसंद कर रहे हैं तो दोस्तो आपको क्या कहना है अक्षे कुमार के इस रेक्शन के बारे में हमें कमेंट सेक्षन में कमेंट करके ज़रूर बताएं साथ इपॉल्विर से जुड़ी और भी सची खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले